प्रदाएक दूला बोईटाखे तांको ना चुळांतो हुई छी नाइफजी चाहिनी दितियो थरपाई हर्यानार मोईटाखे आजी सबार होहै कहा प्रदाल मंत्री राज्जरा बोईटागरी माले इतरे जोगागे लगाता तीसरी बार भातिय जंता पार्णी उनका उन्हेकर नीए हमारे प्रदान मंठी नरेंद्र मोदी जी जब संगटन का काम देखते थे तब हर्याना के प्रभारी ने हर्याना के विकास की जरूरिया थे हर्याना के जनतां क्या सरवांगीन विकास इसके लिए उनके मन में हर्यानयाओ की समस्याओ की समझ उसी वक्त से बने कि बूढी घृण जी से मुझ्य मंत्री बने और मरम दी के नेप्रिके लगवग लगवग 9 साल सरिकार चलिए जब पार्टी ने मनोर जी को केंडर में दाईतों देने का नेड़े किया हमारे युवा मुख्यमंत्री को पार्टी ने बात दोर सौपी और उनके नेथुतों में तीसरी बार हमें चुनाओ जीद करता मैं हर्याना की जद्बा से इनका बहुत बहुत स्वाला रिए और धन्यवाद करता हूं आदनीय मनहुरलाजी का अदनीय राविंदर जी सिंग्जी का और आदनीय कृस्पार जी जो हमारे केंडरिय मंत्री हैं तमाम हमारे सांसरगर्ण हर्याना के उन सब का भी दिल से धन्यवाद करता हूं कि जो दिन रात कड़ी महनत करके और हमारी डवल इंजन की सरकार नेतियों को जन जन तक पहुंचाने का काम किया है और इतना बड़ा विश्वास जो हर्याना की जनता ने आज तीसरी बार कंतिनुटी के अंदर ये भारतिय जनता पार्टी के उपर किया है ये विश्वास ये नरेंदर मोदी जी की लीतियों का विश्वास है ये नरेंदर मोदी जी की जिए जिसके उपर आज हर्याना में विश्वास किया है और ये प्रण हरियाना की लोगों ने लिया है कि हम भोदी जी के उस संकल्ब को 2047 तक जो भिक्षित राष्ट बढ़ाने का संकल्ब पादणिया भोदी जी ने लिया है उसको आगे बढ़ाने का हम कारिय करेंगे आप सबको मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं पुने आदमिया अमिसा जी का बहुत बहुत धन्यवाद और महुनी आदर जी का यहां पहुंचने पर स्वागत करता हूं